ने यहाँ पर हम लोगों को आगाह किया है। उन्होंने बताया है कि अगर आपके पास कोई कॉल आती है जिसमें आपसे ये कहा जाता है कि आपका जो सिम है, आपका जो मोबाइल में सिम कार्ड लगा हुआ है, उसका वेरिफिकेशन चल रहा है और आपसे कुछ व्यक्तिगत जानकारियाँ मांगी जा रही हैं, आपको धमकी दी जा रही है कि अगर आपने ये जो व्यक्तिगत जानकारियाँ हैं उपलब्ध नहीं करवाई हैं, हो सकता है कि आपसे ये कहा जाए कि आप अपना आधार नंबर बताइए, आपका आधार आपके मोबाइल नंबर से लिंक किया जाएगा, आप अपना आधार बता देंगे, इसके बाद आपके पास एक ओटीपी आएगी, हो सकता है कि वो ओटीपी की भी डिमांड करें। और देखो फ्रेंड्स, इसी प्रकार से आपका मोबाइल नंबर, आपका सिम कार्ड बंद करने की धमकी देकर आपसे कुछ और भी व्यक्तिगत जानकारी उगलवाई जा सकती है, ली जा सकती है। इसका उपयोग कहीं ना कहीं आपके खिलाफ ही किया जाएगा। निश्चित रूप से संभावना यही बनती है कि बैंक में ही इसका इस्तेमाल किया जाएगा फ्रॉड करने के लिए। तो अगर कोई इस प्रकार की कॉल आपके पास आती है और आपसे कहा जाता है कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो बंद होने वाला है, आधार उसमें लिंक नहीं है या कोई और तकनीकी दिक्कत बताई जाती है और इसके बाद आपसे ओटीपी की डिमांड की जाती है या फिर आपसे कुछ और व्यक्तिगत जानकारियाँ मांगी जाती हैं, आपको बिल्कुल सचेत रहने की आवश्यकता है। अगर इस प्रकार की कोई कॉल आपके पास आई भी है और आपको ये लग रहा है कि हाँ यार ऐसा हो सकता है, तो देखो आप उसी कॉल पर अपनी कोई भी जानकारी तब भी साझा बिल्कुल ना करें। ना तो अपना आधार नंबर बताएँ, ना कोई ओटीपी बताएँ, ना कोई अपनी व्यक्तिगत जानकारी वहां पर शेयर करें। और अगर सामने वाला आपकी व्यक्तिगत जानकारी कह रहा है कि ये ये है, इसको वेरीफाई करें, ना तो उसको वेरीफाई करें। अगर आपको लग रहा है कि हाँ कुछ मतलब चल रहा है, कुछ गलत हो रहा है मेरे सिम के साथ, तो तुरंत ही आपके शहर में, आपके नज़दीक में जो सिम कार्ड के लिए आउटलेट बने हुए हैं वहां पर जाएं, यानी कस्टमर केयर सर्विस सेंटर पर जाएं। अगर आप वीआई का यूज करते हैं, जियो का यूज करते हैं, जो भी सिम कार्ड आप यूज करते हैं, आप अपने ज़िले में, अपने शहर में, अपने लोकेशन पर जो ग्राहक सेवा केंद्र मौजूद है वहां पर जाएं और अपनी दिक्कत उनको बताएं, वो सिस्टम में चेक करके आपको बता देंगे। वैसे भी आप एक बात यहां पर समझ लीजिए बहुत अच्छे तरीके से कि ऑनलाइन वेरिफिकेशन कंपनियां कभी भी नहीं करती हैं और इसी के रिगार्डिंग यहां पर ये न्यूज है कि भारतीय दूरसंचार नियामक ने बुधवार को लोगों को फर्जी कॉल के प्रति आगाह किया है, जिसमें फोन करने वाले खुद को trai का प्रतिनिधि बताकर मोबाइल नंबर काटने की धमकी देते हैं और ग्राहक की निजी जानकारियां उगलवा लेते हैं।
तो trai ने लोगों को सलाह दी है कि वे ऐसे किसी भी कॉल या संदेश आने पर किसी तरह की जानकारी साझा ना करें, इससे वे फर्जीवाड़े का शिकार हो सकते हैं। trai ने यह भी कहा कि नियामक किसी भी मोबाइल नंबर को न तो ब्लॉक करता है और ना ही बंद। इस तरह की सभी फर्जी कॉल गैरकानूनी हैं। और देखो, अगर इस प्रकार की कोई कॉल आ जाती है, आपसे कोई गलती हो जाती है, तो आप उसकी शिकायत तुरंत दर्ज कराएं। नियामक ने कहा कि प्रभावित व्यक्ति सीधे अपने संबंधित ग्राहक सेवा केंद्र नंबर या राष्ट्रीय साइबर अपराध के पोर्टल, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, cyber crime dot G O V dot in पर शिकायत दर्ज कराएं, या अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो 1930 पर कॉल करें। ये नंबर जो है आपको जो है तुरंत इस पर डायल करिए और अपनी पूरी बात यहाँ पर आप बता सकते हैं। तो दोस्तों, scam के नए नए तरीके लगातार खोजे जा रहे हैं। सभी लोग मोबाइल फ़ोन का यूज करते हैं और स्कैमर इस प्रकार के हो गए हैं कि आपको लगेगा कि बिल्कुल ये जेन्युइन कॉल है, सही कॉल है, लेकिन आपको बिल्कुल हमेशा अवेयर रहना है अपने लिए, अपने परिवार के लिए और बड़ी गाढ़ी कमाई के कुछ पैसों के लिए जो कि मुश्किल से आपने बैंक में जमा कराए हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आपकी जिम्मेदारी है। अधिक से अधिक लोगों तक वीडियो पहुंचना चाहिए। Thank you, have a great day, जय हिंद।